नमस्कार मेरे साथियों, कैसे हैं दोस्तों आप सब? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी आने वाली विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक होगा इंपॉर्टेंट होगा सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए, क्योंकि अब जो एडमिशन होने जा रहे हैं 2022-23 सत्र के अंदर बहुत ही ज़्यादा मतलब डिफरेंस होने वाला है, मतलब काफ़ी इसके अंदर पैटर्न चेंज होगा। जहाँ नेगेटिव मार्किंग नहीं थी वहाँ नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी, और जहाँ नेगेटिव मार्किंग है वहाँ तो नेगेटिव मार्किंग रहेगी, समझ गए। तो पेपर का पैटर्न काफ़ी चेंज होने वाला है और तैयारी हमें थोड़ा सा और बढ़िया से करनी पड़ेगी, क्योंकि अभी हम जो है पार्ट बी पढ़ेंगे, क्योंकि आज जो मैं पूरा syllabus आपको बताऊंगा आखिर पार्ट ए और पार्ट बी में क्या syllabus रहने वाला है। ये टेंटेटिव शेड्यूल आपका टेंटेटिव syllabus होगा एक तरह से आप मान लीजिए, क्योंकि अभी किसी भी मतलब यूनिवर्सिटीज़ ने ऐसा मतलब दिया नहीं कि ये syllabus होगा आपका CUCET का। बात करें CUCET ले लें या आप कह सकते हैं कि CUET, समझ गए, और duet जो कि du entrance common entrance test हो गया। तो इसका मतलब अभी कोई syllabus परफेक्ट दिया नहीं है, पर एक बार हम थोड़ा सा टेंटेटिव लेके चलेंगे और उस हिसाब से हम तैयारी करेंगे, क्योंकि अभी जो है इनका मतलब कब तक आए इनको कुछ पता नहीं है, समझ गए। तो काफ़ी डिले प्रोसेस रहता है हर जगह, तो आप सभी जो है अभी से तैयारी करेंगे। और आप सभी को यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूँ, देखिए पूरा आपको मैं पहले तो syllabus बता दूंगा सारा का सारा, और आखिर कैसे तैयारी करनी है वो भी बताऊंगा, बुक्स कौन कौन सी पढ़नी है आपको CUCET के लिए, और कॉमन बुक कौन सी होनी चाहिए, अगर सब्जेक्ट क्या आप पढ़ रहे हैं तो सब्जेक्ट में कौन सी बुक होनी चाहिए ना, तो सभी मैं आपको बातें बताऊंगा इसके अंदर। और फ्री क्लासेस आपको कैसे से यहाँ पे हमारे चैनल पे मिलेंगी, नोट्स कैसे मिलेंगे, पीडीएफ कैसे प्रोवाइड होगी, TELEGRAM चैनल कैसे मिलेगा कि TELEGRAM चैनल पे जो स्टूडेंट्स होंगे सभी यूनिवर्सिटीज़ के कैसे अपनी डाउट्स डाउट को रखेंगे और अपना सॉल्व करेंगे, समझ गए। तो वो सभी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पे मिलेगी। दोस्तों हमारा चैनल जो है यूनिवर्सिटीज़ की सभी जानकारियाँ प्राप्त कराता है आप सभी को जैसे कि पता है। और अब जो है हम यहाँ पर CUCET की भी जो इम्पोर्टेंट वीडियोज़ हैं आनी शुरू करेंगे, लानी शुरू करेंगे, जिससे क्या होगा आपकी तैयारी में और थोड़ा सा जान आ जाएगी और अच्छे से आप तैयारी करने लगेंगे, क्योंकि CUCET एक मेन रोल जो है यहाँ पर रहेगा, क्योंकि कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो होने वाला है ये यूजी और पीजी दोनों में होगा, समझ गए। यूजी पीजी दोनों में होगा, तो यूजी वालों के लिए तो मतलब है ही एक, तो उनको तो करना ही है क्योंकि मेरिट तो ख़त्म हो गया दिल्ली विश्वविद्यालय में, अब जो है एंट्रेंस आ गया तो उनको तो करना ही है। पर जो पीजी वाले थे उनको केवल बी पेपर करना था, मतलब जो सब्जेक्ट का था वो वाला करना था, और कॉमन पेपर कोई नहीं था। तो अब कॉमन पेपर आ गया है तो आपको कॉमन पेपर की भी साथ साथ में तैयारी करनी पड़ेगी। आप सभी अभी तक अपना सब्जेक्ट का पढ़ रहे थे, पर अभी जो है कॉमन पेपर भी पढ़ना है ना, तो उसकी कैसे क्या मतलब क्लासेज होंगी, फ्री क्लासेज, नोट्स, पीडीएफ। तो मैं आप सभी को बता दूं हमारी जो फ्री क्लासेस चलती हैं वो हमारी फ्री क्लासेस हिन्दी साहित्य 2.0 जो कि हमारा सेकंड चैनल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक पड़ा है, सबसे पहले ऊपर ही लिंक लगा हुआ है, उसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि important videos, important class, important notes आपको हिन्दी साहित्य 2.0 पे मिलेंगे, समझ गए। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक पड़ा है, आप सभी वहाँ सब्सक्राइब जरूर कर लें, समझ गए। क्योंकि CUCET की जो भी क्लासेस हैं आपको मैं वहीं पे प्रोवाइड कराऊंगा। जैसे बात करें जो कॉमन पेपर होगा, एक बार मैं आपको इंटरफेस दिखाता हूँ, आखिर जो मैंने एक बार तैयार किया है वो एक बार आप देखिए।
हाँ तो मेरे साथियों देखिए यह मैंने जो है syllabus का थोड़ा सा डिस्कशन करा है आपका PART A और PART B का, समझ गए। तो PART A में बात करें, एक एप्टीट्यूड लेवल का पेपर होगा ये आपका, मतलब देखेंगे आपको कि आप कितने मतलब जानकार हैं, कितनी इस चीज़ के बारे में जानते हैं, समझ गए। तो एक एप्टीट्यूड का पेपर होगा, एप्टीट्यूड के इसके अंदर मैंने सेक्शन भी डिवाइडेशन कर रखा है। और PART B की बात करें तो ये सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा। जैसे कि हम बात करें, हम सबसे पहले लेते हैं यूजी वालों के लिए, तो यूजी में अगर आप बीएससी फील्ड में जाएंगे, अपनी साइंस के फील्ड में जाएंगे तो साइंस वाले क्वेश्चंस आएंगे, समझ गए। ह्यूमैनिटीज़ में तो ह्यूमैनिटीज़ वाले, तो वही मतलब समझ गए। बात करें कि अपना पीजी में जाएं हम, तो पीजी में जो है हमारा यहाँ पर थोड़ा सा syllabus अलग हो जाएगा, क्योंकि पीजी में जो है हम केवल एक ही सब्जेक्ट पे पढ़ते हैं। ऐसे हिंदी की तैयारी करेंगे, एमए हिंदी की, तो हिंदी ही हमारा पूरा syllabus होगा। पॉलिटिकल साइंस होगा तो पॉलिटिकल ही साइंस होगा, हिस्ट्री तो हिस्ट्री, समझ गए। ये होता है हमारा सब्जेक्ट स्पेसिफिक। तो उसमें मतलब केवल सब्जेक्ट का ही पूछा जाएगा, सारा आपको मैं syllabus बताऊंगा। बस बस ये है कि ये टेंटेटिव होगा और शेड्यूल जब अच्छे से और आ जाएगा तो उसका भी शेड्यूल और सभी syllabus जो है आपको और अच्छे से बता दिया जाएगा, समझ गए मेरे साथियों। तो सेक्शन मैंने आप सभी को दिखा दिया, सेक्शन देख सकते हैं आप सभी। सेक्शन में हम बात करें तो सबसे पहले जो है हमारा रीडिंग कॉम्प्रिहेंसिव है, तो इसके अंदर आपको मैं बता दूं ये PART A में आएगा, समझ गए। इंपॉर्टेंट चार हमारे यहाँ पर पार्ट रहने वाले हैं और इससे भी अलग और अगर जो पार्ट बनता है तो आपको मैं वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। आप सभी हमारे चैनल से जुड़ गए हैं, हिंदी साहित्य 2.0 से भी और हिन्दी साहित्य मेन चैनल से भी, तो आपको सभी क्लासेस, सभी इन्फॉर्मेशन अप टू डेट मिलते रहेंगे सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए। अब जो अपडेट आने वाली हैं 2022 सत्र के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट होंगे आप सभी के लिए, इसलिए चैनल को Subscribe करने के साथ साथ हमारे TELEGRAM चैनल से भी ज्वाइन हो जाइए। अभी जो हमारा TELEGRAM चैनल है वहाँ 2000 प्लस तक वहाँ पे स्टूडेंट हैं, 2000 तक लमसम स्टूडेंट हैं, वो सभी के सभी अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ के हैं और सभी इन्फॉर्मेशन को अप टू डेट वहाँ पे मिलती रहती है, तो आप सभी वहाँ पे भी ज्वाइन हो जाइए, समझ गए। तो देखिए इसके अंदर बात करें जो जनरल नॉलेज है, जनरल नॉलेज में आप देख सकते हैं कि जो स्टैटिक का पार्ट होता है, समझ गए, इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हो गई और उनकी कंट्रीज़ की क्या करेंसी है, इस कैपिटल क्या है, तो स्टैटिक पार्ट का आ जाता है। महत्वपूर्ण त्यौहार क्या होते हैं, पर्व जो हमारे मनाए जाते हैं, तो वो मतलब हमारा स्टैटिक पार्ट में आ जाता है। इंपॉर्टेंट डेज़ हो गए, अभी जो आपके गेम हुए थे तो गेम में से क्वेश्चन आ गए, महत्वपूर्ण अवार्ड मिलते हैं, तो वो सभी स्टैटिक का पार्ट आ गया, समझ गए। उसको कैसे तैयार करना है उसको मैं हिंदी साहित्य 2.0 पे आपको क्लासेस प्रोवाइड कराऊंगा। इंपॉर्टेंट क्लास होंगी वो, जी के जी एस की अलग क्लास होगी, रीजनिंग की अलग क्लास होगी, मैथ की अलग क्लास होगी और इंग्लिश की अलग क्लास होगी। थोड़ा सा हमें एक बार हमें हरी झंडी मिल जाए, हरी झंडी कहने का मतलब ये है कि एक बार हमें syllabus का पूरा पता चल जाए, PART A का PART B का, तो आपको मतलब हम जो है क्लासेस तुरंत प्रोवाइड करा देंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल से फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस होती हैं। बशर्ते आपको करना क्या है, हमारी जितनी भी क्लासेस आएंगी, जितने भी आपको नोट्स मिलेंगे, पीडीएफ्स मिलेंगे, उनको नोट डाउन जरूर करना है, समझ गए। बाकी यही आप सभी से गुजारिश है कि आप सभी हमसे जुड़े रहें जब तक आपका एडमिशन नहीं हो जाता, बिल्कुल। तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो गया। बात करें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करें तो ये एक लेवल तक का पेपर होगा। लेवल का कहने का मतलब है ज़्यादा हाई नहीं होगा, ज़्यादा लो लेवल नहीं होगा, मॉडरेट होगा, है ना। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में भी लॉजिकल रीजनिंग में है आपको रीजनिंग मतलब ली जाएगी। जैसे कि आपने अगर बीएड का एग्जाम दिया होगा तो बीएड में जैसी रीजनिंग आती है वैसे यहाँ रीजनिंग होगी। हाई लेवल की रीजनिंग नहीं होगी, लो लेवल की होगी, पर हाँ ये एक एडमिशन लेवल तक की होगी। कॉम्पिटिटिव की बात करें जैसे हम सी जी एल का हो गया तो वहाँ काफ़ी हार्ड लेवल की पूछी जाती है, और यहाँ आपका केवल एडमिशन होगा, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है, तो यहाँ पर रीजनिंग थोड़ी लेवल लो लेवल की होगी। बात करें जो जीके का सेक्शन है जो आपको मैंने बताया, तो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आ जाती हैं इसके अंदर। तो करंट अफेयर्स का कैसे आपको बनाना है, मैं हफ्ते में एक करंट अफेयर का वीडियो डाल दिया करूँगा चैनल पर, तो हफ्ते की करंट अफेयर आपकी कंप्लीट हो जाएगी, समझ गए। बाकी अभी जो है जनवरी चल रहा है और जैसे जैसे हमको मतलब पता चल जाए कि syllabus का क्या मतलब निकल के आ रहा है, समझ गए, तो उस हिसाब से तैयारी और अच्छे से हो जाएगी, समझ गए। बाकी चैनल से जुड़ जाइए, मैं करंट अफेयर्स की वीडियो और स्टैटिक जीके आपका शुरू करने वाला हूँ बहुत जल्दी, समझ गए। कल ही से आपकी मैं सोच रहा हूँ कि एक आधी क्लास आपको देने शुरू कर दूँ मैं स्टैटिक जीके की, और बात करें आपकी रीजनिंग की, समझ गए। करंट अफेयर स्टैटिक जीके मैं आपका शुरू कर दूंगा हिंदी साइड 2.0 पे। आपको मैं बता दूं CUCET के लिए जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी जितने भी पीजी वाले हैं, हिंदी वाले जो हैं, वो सभी उस उस चैनल पे जुड़े रहें, क्योंकि आपको मैं बता दूं पार्ट ए जो आएगा आपका यही आएगा। पार्ट ए में नंबर कम हो गए और पार्ट बी में ज़्यादा नंबर हो गए तो आपको एडमिशन नहीं मिल पाएगा, समझ गए। तो पार्ट ए पार्ट बी में बराबर के नंबर होने चाहिए, अच्छे नंबर होने चाहिए, क्योंकि एक कॉमन पेपर होगा तो कॉमन पेपर में जिसके अच्छे मार्क्स होंगे, जिसके अधिक मार्क्स होंगे, उसी को ही JNU जैसे प्लेटफॉर्म पे एडमिशन मिलेगा, है ना। फिर उसके बाद BHU हो गया, जामिया हो गया और हमारा DU हो गया, समझ गए। बाकी पार्ट ए मैंने पूरा बताया, पार्ट बी मैंने पूरा बताया, ये टेंटेटिव है अभी, और जैसे भी हमको हरी झंडी मिलती है उसका पूरा शेड्यूल आपको बताया जाएगा, समझ गए मेरे साथियों। तो बिल्कुल आप सभी हमसे जुड़ गए हैं, और जैसे भी कुछ भी मुझे इन्फॉर्मेशन मिलती है किसी के रिगार्डिंग या सूत्रों के रिगार्डिंग तो आप सभी को बताया जाएगा। बस हम जो इन्फॉर्मेशन आती है उसको अप टू डेट आपको बताते हैं, समझ गए। तो बिल्कुल दोस्तों आप सभी हमारे TELEGRAM CHANNEL से भी जुड़ गए हैं, वो सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेंगी। बिल्कुल दोस्तों, मैं अब मुझे एक बार आप कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप सभी जो CUCET कॉमन जो टेस्ट होने वाला है उसका पार्ट ए की तैयारी करना चाहते हैं, तो मैं आपको किस सब्जेक्ट की तैयारी कराऊं उसके अंदर, समझ गए। क्योंकि पार्ट बी जो है आपका वो सभी आप सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हैं और करते रहेंगे, पर पार्ट ए को आपको अब जो है और 2-3 घंटा और देना पड़ेगा, क्योंकि वो तो पढ़ाई चली रही है, उससे अलग यहाँ पे हमको पढ़ाई देनी पड़ेगी। अगर आप ग्रेजुएशन में हैं तो बात करें, जब अगर आप ग्रेजुएशन में आएंगे तो ट्वेल्थ की जितनी भी आपकी अगर आप सब्जेक्ट पढ़ते हैं वो तो पढ़ाई करिए, क्योंकि वो आगे जाके बहुत डिपेंड करता है। मैं आपको बता दूं कहीं कहीं ऐसे एग्ज़ाम होते हैं सिक्सटी सिक्सटी परसेंट मांगता है, बच्चों के सिक्सटी परसेंट नहीं हो पाते और वो एग्ज़ाम में अपीयर ही नहीं हो पाते। तो सिक्सटी परसेंट तक ट्वेल्थ में बना के रखिए और अच्छी परसेंटेज होगी तो और ज़्यादा बढ़िया रहेगा, समझ गए।
बाकी यहाँ वेटेज तो बात करें ड्यू में पूरा वेटेज जो वेटेज होने वाला है, बात करें अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में तो पूरा का पूरा आपका सी यू सी टी पे होगा। मैं आपको बता दूँ ये सी यू सी टी कह सकते हैं या डी यू ई टी कह सकते हैं, ड्यू कॉमन एंट्रेंस टेस्ट, समझ गए। तो अभी पूरा बताया नहीं गया है कि आपका डी यू सी टी होगा या आपका सी यू सी टी होगा, सी यू सी टी, समझ गए। तो बाकी जैसे भी हमें इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको बताया जाएगा। बाकी मैं आप सभी को बता दूँ, आप सभी चैनल से जुड़े रहेंगे तो आपको अप टू डेट सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेंगी लगा के आपके एडमिशन तक, समझ गए। तो मैं आप सभी से ये गुजारिश करना चाहता हूँ, एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर देना, और आपको क्या मतलब आगे की वीडियो लेनी है या क्या इन्फॉर्मेशन लेनी है वो भी मुझे एक बार बताना। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो क्वेरी भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें तो उसका भी रिप्लाई दिया जाएगा। और हिंदी साइट 2.0 जो चैनल है उससे एक बार ज़रूर से ज्वाइन हो जाइए। आज एक वीडियो अपलोड हुई है, वहाँ पर बात करें हिंदी का पूरा मैंने एक बार सिलेबस को थोड़ा सा डिस्कशन करा। जितने भी एम ए हिंदी वाले हैं वहाँ पे ज्वाइन होंगे, और जितने भी JNU के हैं, JNU वाले, वो सब सभी एक बार ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर मैंने जो है इंपॉर्टेंट्स बताया हुआ है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हुए हैं, तो एक बार उनको समझिए मैंने क्या बताया, समझ गए। तो वीडियो आपकी वो आ चुकी है और आप जल्दी से देख भी सकते हैं, समझ गए। तो ये वीडियो बस इतनी ही थी, सारा एक बार आपको पूरा का पूरा सिलेबस का ओवरव्यू देना था, तो आप आई थिंक समझ गए हैं आखिर क्या सिलेबस होने वाला है ना। तो बहुत जल्दी मैं जो सोच रहा हूँ कि क्लासेस कर दूँ स्टार्ट, क्योंकि अभी जो है हमको मतलब पता नहीं चला, तो जैसे पता चलता है तो आपकी क्लासेस बहुत मतलब अच्छे से हो जाती हैं। पार्ट बी की तैयारी करें तो पार्ट बी की तैयारी अभी आप कर रहे हैं, मैं धीरे धीरे मॉक टेस्ट उसके लिए एनालाइज कर रहा हूँ, क्योंकि हिंदी की तैयारी हमारे चैनल पर बहुत ही बेहतरीन तरीके से होगी। और हिंदी की तैयारी दोस्तों मैं आपको बता दूँ, जितने भी साथी जितने भी साथी जो हिंदी वाले हैं, एम ए हिंदी वाले, वो हिंदी साहित्य 2.0 से अभी से अभी ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि इस साल की क्लासेस सारी की सारी उस चैनल पे आएंगी। आपको मैं बता दूं उस चैनल पे आएंगी, इस चैनल पे आएंगी क्लासेस। इस चैनल पे मैं एक कह सकते हैं कि मैं एक, एक हज़ार अति महत्वपूर्ण प्रश्न हो गए, ऐसे क्वेश्चंस की मतलब ला दूंगा, लास्ट ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ला दूंगा। पर जो इंपॉर्टेंट मॉक टेस्ट होंगे पचास पचास क्वेश्चंस के, हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस के, तो हिंदी साहित्य 2.0 पे मिलेगी। तो इंपॉर्टेंट क्लासेस होंगी और इंपॉर्टेंट नोट्स, पी डी एफ्स और सारी की सारी जो इंपॉर्टेंट बातें हैं हिंदी साहित्य 2.0 पे मिलती रहेंगी। बिल्कुल साथियों, तो आप सभी ज्वाइन जरूर हो जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है। बिल्कुल दोस्तों, आज की वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। आखिरकार जो इतनी भी मैंने आपको जितनी भी आपको मैंने बातें बताई आप सभी के समझ आ गई होंगी। समझ नहीं भी आई हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, उसका मैं तुरंत रिप्लाई दे दूंगा। और जैसे भी मुझे इन्फॉर्मेशन मिलती है कि जैसे भी सी यू सी टी का आपका कुछ भी मतलब आगे की इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। बिल्कुल आज की वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं मेरे साथियों। जय हिंद, जय भारत।